बियान चल रहा है कहीने कहीं पूरे देश के लोगों को एक संदेश है कि अगर हमें समरीद भारत बनाना है तो हमें स्वक्ष भारत बनाना पड़ेगा जो गांदी जी का सपना था और गांदी जी ने नारा दिया था स्वक्षता का तो हमें अगर समरीद बनना है तो हमें अधिकारी हैं सभी लोग साप सफाई के लिए उत्रे हुए हैं और जनता को यही संदेश दे रहे हैं कि आप अपने आसपास साप सफाई रखिए यह जागरुकता के लिए ही हो रहा है और मुझे लगता है कि हम लोग तो लगातार इसमें लगे रहेंगे और हमने अपनी पूरी टीम भी बना ली है और सिर्फ यह एक दिन के लिए नहीं है आजमगड को स्वक्ष आजमगड बनाना ही हम लोगों का लक्ष है और उसके लिए हम लोग लगतार काम करेंगे